नमस्कार आपको का फाले जामें स्वागत हैं यहाँ पर बात की जाएगी एंटी पीची में आज एक नई डिट फिर से एट की गई है तो इसके बारे में जरूर देखी गया क्योंकि ओफिसियल नोटीस यहां पर आया आया आपको तेरा तारीक का इससे पहले भी आपको एक तारीक यानि 22 फेरवरी जो है उस दिन आपका एक्जाम नहीं होने वाला था उसको आयट किया गया था अब फिर से क्या हुआ कि एक और नहीं डिट को याद किया गया है यानि उस दिन भी यह पेपर होगा हो सकता है कि आपका पेपर उस दिन हो उसको जरूर चिक करें और इसको ज़्यादा ज़्यार करें ताकि मैक्सिम्म लोग पास चीजी पहुंच के एक चीज और की जो आपके फर्स्ट फेज और सिकेंड फेज के जितने भी क्यूस्टन से मोश्ट इंपोर्ण सभी को एक साथ एक वीडियो बना के डाल दिया गया है आपका सीधे 13 तारीक त सब आपके कैस्टन जो सही वाले हैं ओके देखेंगे आज का नया नोटीस क्या है दिए अ इसलिए नोटीस ज़िए जसका है जो आज जारी क्या गया है देख सकते हैं आपे 13 तारीक 9 पियम devale सामब को इहां पर जारी क्या गया है और आपके आज से ही जो आ अपको चीज आपको 15 से शुरू हो जाएगा फेज फोर्थ का एक्जाम जो कि कब से चलेगा आपका 15 से लेके 3 मार्च तक आपका चलेगा उसमें कौन-कौन से ती थी 15,16,17 और 27,12,3 जबकि इसमें आपका 22 नहीं था 22 को आपको आट किया गया नहीं थी रूप में आट किया था 20 को फिर उ अब एक जाम होगा तो हो ना कि आपका भी पेपर पढ़ा हो तो इसको जरूड़ चेक कर लिजेगा और दोस्तों को भी शेयर करें ताकि हो सके भाई अगर किसी का भी पेपर हो तो क्योंकि छूटना नहीं चाहिए किसी का पेपर है ना अगर आपको जानकारी इसकी है मिल लाई है तो लोगों को पहुचना चाहिए सभी के पास है तो यह थोड़ी से छोटी सी इंफोर्मेशन थी जो की सभी को पता रहने चाहिए तो यह नई की थी आट कर दी गई यानि पहले दुबाई से एट की गई थी अब यहां पे तेज फरवदी को भी पेपर होगा तो इस